चाहे कितनी भी पुरानी pigment हो, मुलाजमा हो, झाइयाँ हो, काले निशान हो, काले धब्बे हों या एजिंग दिखने लग गई हो, अर्ली साइन ऑफ एजिंग आने लग गए हैं, यानी कि आपके चेहरे के ऊपर बुढ़ापे के लक्षण दिखाई देने लग गए हैं, ओपन पोर्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं जिसकी वजह से स्किन लूज होने लग गई है, तो इस खूबसूरत से face pack को ट्राई करके ज़रूर देखिए। फर्स्ट टाइम के यूज़ से ही आपको इसके विजिबल रिजल्ट्स दिखाई देंगे। आपको अपने दाग धब्बे, pigment फेड्स आउट होती दिखाई देगी, स्किन टाइट होती फील होगी, ओपन पोर्स मिनिमाइज होते आप खुद महसूस करोगे। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by SUNITA SAINI में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग खुश होंगे। तो देरी के बना लेते हैं अपनी रेमेडी। सबसे पहले हमें चाहिए Fitkari. फ्रेंड्स, मार्केट में आपको Fitkari बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। ये आपको एक गांठ की तरह मिलेगी या आपको एक बर्फ़ी के टुकड़े की तरह मिल जाएगी। आपने उसको ले लेना है और उसको अच्छे तरीके से कूट के उसको छान लेना है। हमें पाउडर फॉर्म में चाहिए Fitkari, ठीक है जी। Fitkari हमारे ओपन पोर्स को मिनिमाइज़ करती है, हमारी स्किन को टाइट करती है। अगर चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासे निकलते हैं तो ये उससे भी हमारी स्किन को छुटकारा दिलाती है और इसके साथ साथ ये दाग धब्बों को भी लाइट करती है, ठीक है जी। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ संतरों के छिलकों का पाउडर। फ्रेंड्स, अगर आपके पास संतरों के छिलकों का पाउडर नहीं है, आपके पास ताज़ा संतरे होंगे या किन्नू होंगे, आप उसको ग्राइंड करके डाल लीजिए। ये बहुत सारे beauty प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल होता है क्योंकि संतरों के छिलकों में संतरों के रस के मुकाबले 10 गुना ज़्यादा विटामिन सी होता है। विटामिन सी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है, ये हमारे चेहरे के ऊपर एजिंग को आने से रोकता है और हमारी स्किन टोन को 1 से 2 शेड लाइट भी करता है, ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चौथाई चम्मच के करीब glycerin. फ्रेंड्स, glycerin अगर आपको सूट नहीं करती तो आप glycerin की जगह हनी का इस्तेमाल कर सकते हो। हमने यहाँ पर glycerin इसलिए ऐड की है कि अगर Fitkari की वजह से हमारी स्किन हल्की सी भी ड्राई होती है तो वो बिल्कुल नहीं होगी। ये हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज भी करता है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चौथाई चम्मच के करीब ही नारियल का तेल। फ्रेंड्स, अगर आप नहा नारियल का तेल नहीं लेना चाहते तो आप इसको स्किप करके एक कैप्सूल विटामिन ई ऑयल का ज़रूर ऐड कीजिए। और अब मैं इसमें एक चीज़ और ऐड कर रही हूँ, वो है हमारा मुलैठी का पाउडर।
मुलैठी के पाउडर की मैं जितनी तारीफ़ करूं उतनी कम है। ये हमारी स्किन की जो pigment है उसको लाइट करने के लिए बहुत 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 ही अच्छा होता है और ये चेहरे के दाग धब्बों को भी लाइट करता है, हमारे स्किन टोन को भी एक से दो शेड लाइट करता है और इसके साथ साथ ये ओपन पोर्स को मिनिमाइज़ करता है और हमारे चेहरे के ऊपर अगर अनवांटेड हेयर हैं तो ये उसको भी सुखाकर उतार देता है। सुखाकर मतलब हमारी हेयर्स की जो रूट्स होती है ना, ये उनको सुकोड़ देता है, जिससे वो वीक हो जाती हैं और आपके जो बाल हैं अनचाहे वो धीरे धीरे झड़कर उतरने लग जाते हैं। आपको आपके अनचाहे बालों से भी छुटकारा मिल जाएगा। ठीक है जी, अब हमने इसकी एक पेस्ट तैयार करनी है। आप चाहो तो इसकी पेस्ट को गुलाब जल से तैयार कर लीजिए या आप इसकी पेस्ट को पानी से तैयार कर लीजिए। मैं कच्चे दूध से तैयार कर रही हूँ। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप कच्चे दूध से ही इसकी पेस्ट को तैयार कीजिए। फ्रेंड्स, इसको यूज़ करके देखिए, पिगमेंटेशन इतनी मतलब ढीठ होती है, जल्दी जाती नहीं है। लेकिन अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करोगे तो आप देखोगे कि आपकी पिगमेंटेशन जो इतनी इतनी मेडिसिन खाने के बावजूद भी, इतनी मेडिसिन लगाने के बावजूद भी नहीं जाती है, धीरे धीरे अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करोगे तो वो ख़त्म होने लग जाएगी। पहले तो वो फेड्स आउट होती दिखाई देंगी, यानी कि वो लाइट होती दिखाई देंगी, धीरे धीरे वो ख़त्म होने लग जाएंगी। लेकिन इसके साथ साथ आपने एक काम और करना है, वो आपको मैं आगे वीडियो में बताती हूँ। ठीक है जी, अब पहले अपने फेस को साफ़ कर लेते हैं। आपने कभी भी कोई भी face pack लगाना है उससे पहले अपने फेस को साफ़ ज़रूर करना है। आपने इस बात का पूरा ध्यान रखना है। ठीक है जी, मैंने अपने फेस को कच्चे दूध से साफ़ किया है। आप अपने फेस को किसी भी चीज़ से साफ़ कर सकते हो, चाहे आप अपने फेस को साफ़ करने के लिए अपना फेवरेट फेस वॉश ले लीजिए या गुलाब जल ले लीजिए, ये आपकी अपनी चॉइस है। वीडियो देखते देखते अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके भी ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। और आप अगर इस चैनल पर पहली बार आए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आपके फेस के ऊपर पिगमेंटेशन है तो आप face pack तो ज़रूर लगाइए, वो तो ज़रूरी है ही, क्योंकि एप्लीकेशन बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ आप अपने खाने पीने का पूरा ध्यान रखिए। खाने पीने में आपने क्या खाना है, आप विटामिन सी से भरपूर चीज़ों को खाइए, फलों को खाइए। जिस चीज़ के अंदर ज़्यादा विटामिन सी है उसका इंटेक बढ़ा दीजिए, क्योंकि विटामिन सी चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करने के लिए बहुत अच्छा है। फ्रेंड्स, अब आप बोलोगे कि हम मेडिसिन ना खा लें, लेकिन अगर हम नेचुरल चीज़ों से ही विटामिन सी ले सकें तो वो ज़्यादा अच्छा है। उसके रिज़ल्ट आपको ज़्यादा अच्छे दिखाई देंगे और ज़्यादा जल्दी दिखाई देंगे। इसीलिए मैं तो यही बोलूँगी कि आप नए नेचर की तरफ जाइए, नेचुरल चीज़ों को ही यूज़ कीजिए।
फ्रूट लीजिए, हरी सब्जियाँ लीजिए और इसके साथ साथ दही का इस्तेमाल कीजिए, पानी भरपूर मात्रा में लीजिए और थोड़ी बहुत एक्सरसाइज भी ज़रूर करें ताकि आपकी पूरी बॉडी का ब्लड फ्लो बढ़े, जिससे आपकी पूरी स्किन ही glow करे। ठीक है जी फ्रेंड्स, इस face pack को सभी यूज़ कर सकते हैं, बस वो लोग ही इसका इस्तेमाल ना करें जिसको इस face pack में डाल के किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, उनकी स्किन को नुकसान हो सकता है, वरना ये हर स्किन टाइप के लिए बहुत ही अच्छा face pack है। ठीक है जी, देखिए फ्रेंड्स face pack लग चुका है। अब मैं आपको मिलती हूँ 10 मिनट के बाद। देखिए फ्रेंड्स 10 मिनट हो गए, मैं आपको साफ करके दिखाती हूँ, रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आने वाला। देखिए अब मैं अपने फेस को वॉश करती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिजल्ट। देखिए फ्रेंड्स रिजल्ट आप देख सकते हो, स्किन बहुत ही ज़्यादा प्यारी हो गई है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। अब टाइम है अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपना बनाया कुकुम्बर मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ। इसको लगाने से पहले इसको अच्छे तरीके से शेक करना है, मैंने आपको कल भी बताया था। फ्रेंड्स इसको लगाने के बाद बहुत ही ज़्यादा फ्रेश फील होता है, एक अरोमा भी हो जाता है। हमारा मॉइस्चराइज़र तो लग ही रहा है, इसके साथ हमारा जो दिमाग है वो भी शांत हो रहा है। बहुत ही खूबसूरत मॉइस्चराइज़र बनकर तैयार होता है। तो आप भी इस अमेजिंग से प्यारे से face pack को और मॉइस्चराइज़र को बनाएं और अपनी स्किन को हमेशा खूबसूरत रखें, ग्लोइंग बनाएं, हेल्दी बनाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।